ganit kaksha 10 प्रश्नावली 15.1, तो इसका 22वां सवाल है। देखो सवाल में लिखा है उदाहरण 13 को देखिए। तो उदाहरण 13 को यहाँ पे, इसमें उदाहरण जो 13 है किताब में, उसमें यहाँ देखने के लिए इसलिए बोला है कि यहाँ पे जो है ये यहाँ पे दो पांसे फेंके गए हैं और दो पांसों का जो प्रतिदर्श समष्ट बोलते हैं, इसको कुल परिणामों की संख्या भी बोलते हैं। ठीक है, तो एन एस जो है वो ये आया है, इसमें ये दिख रहा है। तो ये कैसे बनेगा, इसको हम यहीं बना लेंगे तो इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उदाहरण 13 इसीलिए देखने के लिए बोल रहे हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जैसा कि यहाँ पे लिखा है दोनों पासों की संख्याओं का योग यहाँ दिया जा रहा है और प्रायिकता यहाँ पे लिखनी है कि उनकी प्रायिकता कितनी आएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम लिखेंगे कुल परिणामों की संख्या। जैसा कि हर एक सवाल में हम लिखते आए हैं, एक ही भाषा रखी है मैंने, कुल परिणामों की संख्या की संख्या। ठीक है, कुल परिणामों की संख्या एन एस यहाँ लिख देता हूँ मैं, एन एस बराबर। तो देखिए इसके कुछ परिणाम इस तरह से आएंगे। एन एस यहाँ पे जो है दो पांसे अगर फेंके जाते हैं, दो पांसे फेंके जाते हैं तो एक पांसे में छः अंक और दूसरे में भी छः। तो यहाँ पे क्या होता है, दो पांसे अगर फेंके जाएंगे तो छः गुणा छः, छः छः का छत्तीस, छत्तीस टोटल यहाँ पे परिणाम निकलेंगे। तो देखिए कुल परिणामों की संख्या में हम एस देख लेंगे। यहाँ पे इसको लिखने का तरीका बताऊं, जैसे दो पांसे फेंकेंगे, एक पांसे पे एक, दूसरे पे भी एक आया, फिर एक पांसे पे एक, दूसरे पे दो आया। यानी कि लिखने का तरीका हम ऐसा रखेंगे जो लिखने में आसानी है। वो देखो एक पासे पे एक ही एक आता रहेगा, बाकी पे बढ़ते रहेंगे। देखो एक पासे पे एक, एक पे एक, फिर एक दो, फिर एक तीन, फिर एक चार, फिर एक पाँच और फिर एक छः, एक छः। मतलब एक पासे पे एक आया, फिर एक आया, दूसरे पे भी एक पासे पे एक आया, दूसरे पे दो आ गया, एक पे एक आया, तीस, और फिर उस पर तीन आ गया, ऐसे ही करके आते जा रहे हैं। फिर यहाँ पे क्या हो गया, दो एक, दो दो, ऐसे लिखने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। दो तीन, दो चार, दो पाँच, दो छः। अब तीन एक, तीन दो, तीन तीन, इस तरह लिखना काफ़ी आसान रहेगा। तीन चार, तीन पाँच, तीन छः। अब चार एक, चार दो, चार तीन, चार चार, चार पाँच, चार छः। इसके बाद पाँच एक, पाँच दो, पाँच तीन, पाँच चार, पाँच पाँच, पाँच छः। इसके बाद छः एक, छः दो, छः तीन, छः चार, छः पाँच और छः छः।
तो एन एस जो है वो कितना आ जाएगा, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः छः के छत्तीस, तो एन एस कितना आएगा छत्तीस, थर्टी सिक्स। ठीक है, अब यहाँ ये इसलिए लिखा है कि अब देखिए यहाँ पे इसको सवाल को हल करना आसान हो जाएगा हमारे लिए। तो वैसे प्रायिकता सिंपल अगर हम देखें तो प्रायिकता पी ई बराबर क्या होता है, N E upon N S, N E बटे एन एस, ये सूत्र होता है। ठीक है, <clears throat> तो अब यहाँ देखिए दोनों पासों की संख्याओं का योग दिया है, यहाँ पे योग अगर दो है तो ये आ रहा है, ये प्रायिकता पहले से यहाँ पे दे रखी है एक बटे छत्तीस, तो ये क्यों दे रखी है, योग देखो दोनों पासों पर जोड़कर दो आना चाहिए, तो यहाँ पे एक और एक जोड़ेंगे तो दो, और बाकी किसी में दो नहीं आएगा, दो से ज़्यादा आ रहा है, देखो दो एक तीन, तीन एक चार, यहाँ भी देख लो, तो सिर्फ ये एक घटना ऐसी है। तो एन ई कितनी है यहाँ पे अगर इसको देखें तो एन ई पहले वाले जो है इसमें दिया है कॉलम में, तो एन ई एक है और एन एस कितना है, एन एस तो छत्तीस है, इसीलिए यहाँ पे एक बटे छत्तीस भरा हुआ है ये एक। ठीक है, अब यहाँ पे क्या आएगा देखो पाँच, दोनों पांचों पर जोड़कर तीन आएगा, तो तीन किस में आ रहा है देखो यहाँ पे देखो दो और एक तीन, दो और एक तीन, यहाँ पे तीन एक चार हो जाएगा, यहाँ पे भी ज़्यादा हो जाएगा तो दो दो चार, यहाँ भी ज़्यादा, यानी कि ये केवल ये दो घटनाएं ऐसी हैं, ये दो। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा दो, अब दो बटे छत्तीस आ जाएगा क्योंकि एन एस तो छत्तीस है। ठीक है, अब यहाँ पे ऐसी चार, अब जोड़ के चार जो आएगा, देखिए इसके लिए ब्लैक पेन से देखते हैं इसको, चार देखो तीन एक चार, दो दो चार, तीन एक चार, ये इसी सीक्वेंस में आ रहा है, ये सीक्वेंस देखो बिल्कुल। ठीक है, तो ये कितने हैं, एक दो तीन, ऐसे तीन नंबर हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा तीन बटे छत्तीस। ऐसे पाँच को देखेंगे तो चार एक पाँच, तीन दो पाँच, देखो ये इसी इस लाइन में आएगा, तीन दो पाँच और चार एक पाँच, बाकी सब में देखो पाँच एक छः ज़्यादा हो रहा है, इधर भी देखो तो ठीक है ना, तो कितने हैं ये एक दो तीन चार, ये चार हैं, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा चार बटे छत्तीस। अब छः देखो तो पाँच एक छः, देखो ये भी इसी लाइन में आ रहा है, तीन तीन छः, चार दो छः और पाँच एक छः, तो एक दो तीन चार पाँच, ऐसे ये कितने हैं पाँच, तो पाँच बटे छत्तीस। सात को देखेंगे तो छः छः एक सात, पाँच दो सात, चार तीन सात, चार तीन सात, पाँच दो सात और छः एक सात, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये आ जाएगा छः बटे छत्तीस। ठीक है, ऐसे ही नौ जोड़ के आएगा तो नौ किस में आएगा देखो छः तीन नौ ये आ रहा है, पाँच और चार नौ, ठीक है, पाँच और चार नौ, छः तीन नौ, एक दो तीन चार, ये चार हैं, चार बटे छत्तीस हो गया ये। ठीक है, चार बटे छत्तीस। तो अब ऐसे ही ये, अब यहाँ पे दस है तो अब घटता जाएगा, यहाँ तीन बटे छत्तीस हो जाएगा। ठीक है, यहाँ दो बटे छत्तीस। ठीक है, तो ये इस तरह से इसको हल करना था। तो पहला ये टेबल भरनी थी, ये पूरी टेबल कंप्लीट हो गई। इसके बाद दूसरा क्वेश्चन हम देखते हैं। ये कह रहे हैं कि एक विद्यार्थी यह तर्क देता है कि यह यहाँ कुल ग्यारह परिणाम जो दिए हैं दो से लेके बारह तक, अतः ये दिए हैं, अतः प्रत्येक की प्रायिकता एक बटे ग्यारह है। एक बटे ग्यारह प्रत्येक की प्रायिकता कैसे आ जाएगी? नहीं आएगी ना। और क्या आप इसका तर्क से सहमत हैं, नहीं सहमत हैं? और यहाँ सकारण उत्तर का आप क्या देंगे, क्योंकि ये जो है समसंभावी घटना नहीं है, ठीक है ना। तो इसका उत्तर इतना ही लिखना है, आंसर शीट में लिखा हुआ उतना ही लिख देना आप, ठीक है। इतना ही लिखना है, समसंभावी घटना नहीं है, इसीलिए इससे हम सहमत नहीं है, इतना लिख देना, ये कंप्लीट हो जाएगा सेकंड वाला, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।